How to fix OnePlus Nord camera not flipping problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है वन प्लस के इस कैमरा प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, जब आप कैमरा को ओपन करते हैं, ठीक है, जब आप कैमरा को ओपन करते हैं तो यहाँ पे जो फ्लिप का ऑप्शन है, ठीक है, साइड में लेफ्ट हैंड साइड बॉटम पर, तो कैमरा जो है फ्लिप नहीं हो पाते, ठीक है, कैमरा जो है वो फ्लिप नहीं हो पाते जब हम कैमरा को फ्लिप करने की कोशिश करते हैं। तो इस तरीके का दोस्तों प्रॉब्लम यहाँ पे होते हैं। तो अगर दोस्तों आपके जो वन प्लस है उस मोबाइल पे भी आपका जो कैमरा है फ्रंट पे बैक पे जे जो है स्टक हो चुका है, फ्लिप नहीं हो रहा है, तो आप इस वीडियो को देखें, मैं आपको बताऊंगा कैसे सॉल्व करना है ये प्रॉब्लम। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो फ्लिप्ड का कैमरा प्रॉब्लम आ रहा है उसको फिक्स करने के लिए सबसे पहले मोबाइल को रिस्टार्ट करके चेक कीजिए। रिस्टार्ट कीजिए, रिसेंट बटन पे क्लिक कीजिए, सारे जो ऐप्स है क्लियर ऑल पे क्लिक करके क्लोज कर दीजिए। उसके बाद चेक करके देखिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाते हैं तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको जाना है सेटिंग पर और आपको दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। तो स्क्रॉल डाउन करते हुए दोस्तों आप नीचे में आइए, नीचे में ओके आपको ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे जाना है। उसके बाद सी ऑल ऐप्स एंड यहाँ पे आपको फाइंड आउट करना है कैमरा। कैमरा पे जाके स्टोरेज पर क्लिक करें, क्लियर डेटा पर क्लिक करके ओके कर दें। जैसे ही ओके करेगा आपको बैक करना है, मेक श्योर सारे परमिशन इनेबल रहे, ठीक है। और उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करते हुए कैमरा को ओपन करें और चेक करके देखें, प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं होते तो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करें। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, पावर ऑफ के बटन पे दो सेकेंड जो है दबा के रखना है, क्लिक करके रखना है, ओके कर देना है, सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा मोबाइल। उसके बाद चेक करके देखें, सॉल्व हो चुका होगा प्रॉब्लम। अगर सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो आप जाइए सेटिंग पर और सिस्टम पर जाके सिस्टम को अपडेट करें। यहाँ से सिस्टम अपडेट करने के बाद ठीक है आपका कैमरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, जो फ्लिपिंग का इशू है वो फिक्स्ड हो जाएगा। तो बस दोस्तों इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे दोस्तों मान लीजिए बाय एनी चांस बिल्कुल प्रॉब्लम सॉल्व ही नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, तो दोस्तों आप यहाँ पे कोई कैमरा ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस, उसको यूज़ करके देखिए, अच्छे से काम करेगा।
लेकिन दोस्तों आपको जो है थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ नहीं करना है, आपको बस डिफ़ॉल्ट कैमरा यूज़ करना है और उसका प्रॉब्लम सॉल्व करना है। तो एक लास्ट ऑप्शन है, रीसेट पे जाए, इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करके इरेज ऑल डेटा पे टैप करें, मोबाइल पासवर्ड भर दे और मोबाइल को फैक्ट्री डेटा रीसेट कर दीजिए। उसके बाद जाके सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। तो इस प्रकार से दोस्तों कैमरा नॉट फ्लिपिंग का जो इशू है वो आप फिक्स कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.